हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विजय। मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ Sudhir Tutorials पर। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आइए देखते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है इंडिया के ऑल Tiger Reserves। मेरा नाम है विजय, आप सभी का स्वागत है। आज हम देखेंगे भारत के सभी Tiger Reserves को, जो कि 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश में स्थित हैं। उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। आइए देखते हैं। टोटल भारत में जो Tiger Reserves हैं उनकी संख्या है चौवन, जो कुछ इस प्रकार हैं। आइए देखते हैं आखिर टाइगर रिजर्व होता क्या है। टाइगर रिजर्व जो कि है बाघों के संरक्षण के लिए विभिन्न राष्ट्रीय पार्क और वन्यजीव अभ्यारण्य को केवल बाघों के लिए संरक्षित किया जाता है। राष्ट्रीय पार्क और वन्यजीव अभ्यारण्य जिसे हम वर्ल्ड, वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी कहते हैं, या सिर्फ केवल बाघों के लिए ही संरक्षित किया जाता है, उसे टाइगर रिजर्व कहते हैं। देश में बाघों की घटती आबादी के कारण विभिन्न क्षेत्रों में टाइगर रिजर्व बनाए जाते हैं। वर्तमान में भारत में कुल तिरपन बाघ संरक्षित क्षेत्र हैं। आइए देखते हैं टाइगर रिजर्व से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, जो कि है पहला, वर्तमान में देश में कुल तिरपन टाइगर रिजर्व हैं। अगला है देश का सबसे नवीनतम जो कि है तिरपनवा टाइगर रिजर्व, वह है उत्तर प्रदेश के रानीपुर टाइगर रिजर्व को घोषित किया गया है, देश का तिरपनवा टाइगर रिजर्व। अगला पॉइंट है बावनवा टाइगर रिजर्व जो कि है राजस्थान में। राजस्थान में रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य है, जिसे बावनवा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है, जिसे 2021 में राजस्थान सरकार ने टाइगर रिजर्व के रूप में मान्यता दी है रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को। अगला है बाघ भारत का राष्ट्रीय पशु है। अगला पॉइंट है भारत का पहला बाघ रिजर्व जो कि है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जिसे 1 अप्रैल 1973 को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। हालांकि जिम कॉर्बेट को नेशनल पार्क का दर्जा 1936 में दिया गया था।
अगला है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का जो सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है वह है नागार्जुन सागर श्रीशैलम। यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसका जो एरिया है वह तीन हज़ार सात सौ अट्ठाईस स्क्वायर किलोमीटर है। नागार्जुन सागर श्रीशैलम का यह स्थित है आंध्र प्रदेश में। अगला पॉइंट है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा टाइगर रिजर्व पेंच है, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। इसका एरिया है दो सौ बानवे पॉइंट आठ किलोमीटर स्क्वायर। अगला पॉइंट है हमारा विश्व में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित टाइगर रिजर्व जो है वह है नामदफा अरुणाचल प्रदेश में। यह विश्व का सर्वाधिक ऊंचा ऊंचाई पर स्थित टाइगर रिजर्व है नामदफा, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अगला पॉइंट है देश के कुल 18 राज्यों में बाघ पाए जाते हैं। 28 राज्यों में से जो 18 राज्य हैं वहाँ पर बाघ पाए जाते हैं। अगला है कैलाश सांखला, जो कि ये हैं कैलाश सांखला, जिन्हें हम टाइगर मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। अगला पॉइंट है पूरे विश्व में सबसे अधिक बाघ भारत में ही पाए जाते हैं, पूरे विश्व में। अगला पॉइंट है 2019 में आई बाघों पर रिपोर्ट के अनुसार भारत में जो बाघों की संख्या है वह है दो हज़ार नौ सौ सड़सठ बाघ। अगला पॉइंट है हमारा भारत में सबसे अधिक 526 बाघ मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश के बाद कर्नाटक में सबसे अधिक 524 बाघ पाए जाते हैं। अगला है 29 जुलाई को पूरे विश्व में विश्व बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है, 29 जुलाई। अगला है छत्तीसगढ़ के गुरु घासीदास नेशनल पार्क और तमोर पिंगला अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व के लिए प्रस्तावित किया गया है। छत्तीसगढ़ के गुरु घासीदास नेशनल पार्क और तमोर पिंगला अभ्यारण्य को। आइए देखते हैं आखिर प्रोजेक्ट टाइगर है क्या। प्रोजेक्ट टाइगर देश में बाघों की लगातार घटती आबादी तथा बाघों का संरक्षण करने के लिए सरकार ने 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया, जिसके तहत भारत के राष्ट्रीय पशु जो कि है बाघ, इसके संरक्षण के लिए कई कदम उठाए गए हैं 1973 से। अगला है जो कि है राजस्थान के जोधपुर, जोधपुर से स्थित हैं या जिनका नाम है कैलाश सांखला के नेतृत्व में पहली बार इंदिरा गांधी ने प्रोजेक्ट टाइगर नामक कार्यक्रम 1973 में शुरू किया, इसलिए कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। कैलाश सांखला को इसीलिए हम टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं, क्योंकि उन्होंने 1973 में इंदिरा गांधी के नेतृत्व में पहली बार टाइगरों को बचाने के लिए एक पहल शुरू की थी। अगला पॉइंट है 1973 में जब tiger project tiger project launch किया गया, तब पूरे भारत में सिर्फ नौ टाइगर रिजर्व घोषित किए गए 1973 में। वह थे नौ टाइगर रिजर्व, यह जो हैं मानस, पलामू, रणथंभौर, बांदीपुर, कान्हा, मेलघाट, जिम कॉर्बेट, सुंदरवन और सिमलीपाल। इन नौ टाइगर रिजर्वों को 1973 में चिन्हित किया गया था। आइए देखते हैं आखिर कैसे बनाए जाते हैं टाइगर रिजर्व। देश के किसी भी क्षेत्र में या उसको अगर टाइगर रिजर्व घोषित करना है तो सबसे पहले जो राज्य सरकार होगी इसकी सिफारिशें एनटीसीए को भेजती है, यानी राज्य सरकार एनटीसीए को सिफारिश भेजेगी। उसके बाद एनटीसीए उस सिफारिश को अपनी मंजूरी देने के उपरांत राज्य सरकार आधिकारिक रूप से उस क्षेत्र को टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित कर सकती है। यानी पहले से सरकार जो होगी वह एनटीसीए को सिफारिश भेजेगी, फिर एनटीसीए उसे अप्रूवल देगा, जिससे राज्य सरकार आधिकारिक रूप से उस क्षेत्र को टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित कर सकती है। आइए देखते हैं एनटीसीए आखिर है क्या। एनटीसीए जिसका पूरा नाम है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, इसे हिंदी में हम राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण कहते हैं। एनटीसीए जिसका गठन वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत किया गया है। एनटीसीए के अध्यक्ष जो कि हैं भारत के पर्यावरण मंत्री, या फिर कहें जो एनटीसीए का अध्यक्ष होता है वह भारत का तत्कालीन पर्यावरण मंत्री होता है, और तत्कालीन पर्यावरण मंत्री हैं उनका नाम है प्रकाश जावड़ेकर तथा पर्यावरण राज्य मंत्री या होते हैं एनटीसीए के उपाध्यक्ष। अध्यक्ष होगा केंद्र सरकार का पर्यावरण मंत्री और उपाध्यक्ष होगा राज्य सरकार का पर्यावरण मंत्री। संसद के और इनके साथ ही संसद के तीन सदस्य भी इसमें शामिल होते हैं तथा अन्य सदस्य होते हैं। आइए देखते हैं भारत के टाइगर रिजर्व के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य।
जो कि है भारत सरकार द्वारा 7 अप्रैल 1973 को बाघ बचाओ परियोजना, जो कि है प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई। इस परियोजना के अंतर्गत शुरुआत में नौ बाघ अभ्यारण्य की स्थापना की गई, जैसा कि हमने पीछे देखा है। लेकिन वर्तमान में भारत बाघ अभ्यारण्य में जिनकी कुल संख्या है तिरपन, यानी शुरुआत में नौ थी, अब कुल मिलाकर तिरपन Tiger Reserves भारत में स्थित हैं। अगला पॉइंट है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा 2022 में प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुल बाघों की जो संख्या है वह है तीन हज़ार छः सौ बयासी, जिसमें से सबसे अधिक बाघ मध्य प्रदेश में हैं। मध्य प्रदेश में कुल बाघों की संख्या है सात सौ पचासी। इस रिपोर्ट में बाघों की संख्या के मामले में कर्नाटक राज्य दूसरे स्थान पर है, यहाँ पर 435 बाघ स्थित हैं। इसके बाद तीसरा नंबर आता है उत्तराखंड का, उत्तराखंड, फिर चौथा है महाराष्ट्र और उसके बाद पांचवा स्थान है तमिलनाडु का। उत्तराखंड में जो कुल संख्या है वह 560 बाघ हैं, जबकि महाराष्ट्र में 312 और 444 तमिलनाडु में। तमिलनाडु में जो बाघों की संख्या है वह 306 है। महाराष्ट्र में जो संख्या है वह 444 है, 312 नहीं। अगला पॉइंट है, इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में सबसे अधिक बाघ पेंच टाइगर रिजर्व में है, यानी जो सर्वाधिक बाघों की संख्या है वह है पेंच टाइगर रिजर्व में, जो कि एरिया के हिसाब से सबसे छोटा टाइगर रिजर्व है। यह टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र दोनों राज्यों में फैला हुआ है। अगला पॉइंट है, वर्तमान समय में भारत में कुल तिरपन टाइगर रिजर्व हैं। अगला है असम के ओरंग ओरंग राष्ट्रीय उद्यान को प्रोजेक्ट टाइगर के तहत वर्ष 2016 में भारत का उनचासवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। इस टाइगर रिजर्व को मिनी काजीरंगा के नाम से भी जाना जाता है। मिनी काजीरंगा जो कि है ओरंग राष्ट्रीय उद्यान, जिसे 2016 में भारत का उनचासवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, जो कि है कमलांग वन्य जीव अभ्यारण्य। यह है भारत का पचासवां टाइगर रिजर्व, जो भारत के अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। इस वन्य जीव अभ्यारण्य को वर्ष 2016 में टाइगर रिजर्व का दर्जा प्रदान किया गया है। वह है कमलांग वन्य जीव अभ्यारण्य, भारत का पचासवां टाइगर रिजर्व। अगला पॉइंट है श्री विल्ली पुथुर।
मेगा मलाई टाइगर रिजर्व, यह है भारत का इक्यावनवा टाइगर रिजर्व। 11 अप्रैल 2021 को इसे भारत का इक्यावनवा टाइगर रिजर्व एवं तमिलनाडु राज्य के पाँचवें टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया है। इस टाइगर रिजर्व को तमिलनाडु के दो वन्यजीव अभ्यारण्यों गिरिजड गिलहरी वन्यजीव अभ्यारण्य और मेगामलाई वन्यजीव अभ्यारण्य के संयोजन से बनाया गया है। या फिर कहें ये जो टाइगर रिजर्व है श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व, यह दो वन्य अभ्यारण्यों जो कि है गिरिजड गिलहरी वन्यजीव अभ्यारण्य और मेगामलाई वन्यजीव अभ्यारण्य से मिलकर बनाया गया है। इस टाइगर रिजर्व का संपूर्ण क्षेत्रफल है एक हज़ार सोलह पॉइंट पाँच सात वर्ग किलोमीटर। अगला पॉइंट है हमारा पेंच टाइगर रिजर्व। यह भारत का एकमात्र टाइगर रिजर्व है जो दो राज्यों में फैला हुआ है। दो राज्यों में जो राज्य हैं महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में यह पेंच टाइगर रिजर्व फैला हुआ है। इस टाइगर रिजर्व की स्थापना हुई थी 1977 में। अगला पॉइंट है बोर टाइगर रिजर्व। यह भारत का सबसे छोटा टाइगर रिजर्व है। बोर टाइगर रिजर्व जो महाराष्ट्र के वर्धा जिले में वर्धा घाटी के स्थित है। यह टाइगर रिजर्व एक सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यह भारत का सबसे छोटा टाइगर रिजर्व है। यह टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र का छठा एवं भारत का सैंतालीसवां टाइगर रिजर्व है और वर्तमान में इस टाइगर रिजर्व में सिर्फ चार बाघ स्थित हैं। आइए देखते हैं टाइगर रिजर्व से जुड़े कुछ सामान्य जानकारियाँ। पहला है, बाघों की जनगणना कितने सालों के अंतराल पर की जाती है? बाघों की जनगणना जो होती है वह चार सालों के अंतराल पर की जाती है। अगला पॉइंट है, पिछले तीन सालों में कितने बाघों का निधन हो गया है? जो जितने बाघों का निधन हुआ है पिछले तीन सालों में उनकी संख्या है तीन सौ उनतीस बाघ। अगला पॉइंट है, सबसे बुजुर्ग जो बाघ का निधन हुआ है उसका क्या नाम था? उसका नाम था राजा। अगला पॉइंट है, कल वाली बाघिन का पेंच टाइगर रिजर्व में निधन हो गया है, उसे किस नाम से जाना जाता था? उसका नाम था सुपर मॉम। अगला है, पेंच टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? पेंच टाइगर रिजर्व स्थित है मध्य प्रदेश में और मध्य प्रदेश में ही सर्वाधिक टाइगर्स पाए जाते हैं। अगला पॉइंट है, विश्व बाघ दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? विश्व बाघ दिवस मनाया जाता है 29 जुलाई को। अगला पॉइंट है, जनगणना 2018 के अनुसार सबसे ज़्यादा बाघ किस राज्य में थे? जनगणना 2018 के अनुसार सबसे ज़्यादा बाघ मध्य प्रदेश में थे, जिनकी संख्या थी 526।
अगला है 2014 के जनगणना के अनुसार भारत में कुल कितने बाघ हैं? 2014 में जनगणना हुई थी बाघों की। उस समय भारत में बाघों की जो संख्या थी वह थी 2226 बाघ। अगला क्वेश्चन जो कि है 2018 के जनगणना के अनुसार भारत में कुल कितने बाघ हैं? 2018 में यह संख्या बढ़कर दो हज़ार नौ सौ सड़सठ बाघ हो गई थी, जो कि 2014 में 2226 बाघ थे। अगला है प्रोजेक्ट टाइगर, जिसे बाघ परियोजना को किस वर्ष से, किस वर्ष में आरंभ किया गया था? टाइगर टाइगर प्रोजेक्ट को शुरुआत जो आरंभ किया गया था वह था 1973 में। आइए देखते हैं टाइगर रिजर्व और वह टाइगर रिजर्व किस राज्य में है और इनके जो घोषित किया गया है वह किस वर्ष में इन, इनको टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। आइए देखते हैं पहले को। पहला है कॉर्बेट टाइगर रिजर्व या फिर इसे कहें जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व। इसे घोषित किया गया है उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में और यह स्थित है उत्तराखंड में। दूसरा है बांदीपुर टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता मिली थी उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, जो कि स्थित है कर्नाटक में। तीसरा है कान्हा टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, जो कि स्थित है मध्य प्रदेश में। चौथा है हमारा मानस टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, जो कि स्थित है असम में। पांचवा है हमारा मेलघाट टाइगर रिजर्व, जिसे मान्यता मिली थी उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, यह स्थित है महाराष्ट्र में। छठवां जो कि है पलामू टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता मिली थी उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर, जो कि झारखंड में स्थित है, पलामू टाइगर रिजर्व। सातवां रणथंभौर टाइगर रिजर्व स्थित है राजस्थान में, मान्यता मिली थी उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में। आठवां टाइगर रिजर्व है सिमलीपाल टाइगर रिजर्व, यह स्थित है उड़ीसा में, इसे मान्यता मिली थी उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में। नौवां है सुंदरबन टाइगर रिजर्व, जिसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में और यह स्थित है पश्चिम बंगाल में। दसवां टाइगर रिजर्व है पेरियार टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में, जो कि स्थित है केरल में। अगला है हमारा ग्यारहवां tiger reserve Sariska tiger reserve, इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में, जो कि स्थित है राजस्थान में। अगला है बक्सा टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है पश्चिम बंगाल में, इसे मान्यता मिली थी उन्नीस सौ बयासी तिरासी में।
तेरहवां है इंद्रावती टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है छत्तीसगढ़ में। इसे मान्यता मिली थी उन्नीस सौ बयासी तिरासी में। चौदहवां है नामदफा टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ बयासी तिरासी में। पंद्रहवां है जो कि है नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व। यह है भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व, जिसे मान्यता मिली थी उन्नीस सौ बयासी तिरासी में और यह स्थित है आंध्र प्रदेश में। सोलहवां है दुधवा टाइगर रिजर्व, यह स्थित है उत्तर प्रदेश में। मान्यता मिली उन्नीस सौ सतासी अठासी में। सत्रहवां है जिसका नाम है कालाकद कालाकड मुंडनथुरई टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है तमिलनाडु में। इसे मान्यता मिली थी उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में। अठारहवां टाइगर रिजर्व है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता उन्नीस सौ नवासी नब्बे में, जो कि स्थित है बिहार में। उन्नीसवां टाइगर रिजर्व है इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता उन्नीस सौ बानवे तिरानवे मिली है, जो कि स्थित है मध्य प्रदेश में। बीसवां टाइगर रिजर्व है टडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में, जो कि स्थित है महाराष्ट्र में। अगला है इक्कीसवां टाइगर रिजर्व, जो कि है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में, यह स्थित है मध्य प्रदेश में। अगला है पन्ना टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है मध्य प्रदेश में। इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में। तेईसवां टाइगर रिजर्व है डम्फा टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में, जो कि स्थित है मिजोरम में। चौबीसवां है भद्रा टाइगर रिजर्व, यह स्थित है उन्नीस सौ अंठानवे, यह स्थित है कर्नाटक में, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में हुई है। अगला है हमारा पेंच टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है महाराष्ट्र में और साथ ही साथ मध्य प्रदेश में। यह दो बार काउंट हो चुका है। इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में। छब्बीसवां है पक्के टाइगर रिजर्व, इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में और 2000 के बीच में हुई है। यह स्थित है अरुणाचल प्रदेश में पक्के टाइगर रिजर्व। सत्ताईसवां है नामेरी टाइगर रिजर्व, यह स्थित है असम में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में और 2000 में हुई है।
अट्ठाईसवां है सतपुरा टाइगर रिजर्व, यह स्थित है मध्य प्रदेश में। इसे मान्यता मिली है उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में। अगला है उनतीसवां अन्नामलाई टाइगर रिजर्व, इसे मान्यता मिली है दो हज़ार आठ नौ में, जो कि स्थित है तमिलनाडु में। तीसवां है उदंती सीता नदी टाइगर रिजर्व, यह स्थित है छत्तीसगढ़ में। इसे मान्यता मिली है दो हज़ार आठ नौ में। हमारा इकतीसवां टाइगर रिजर्व है जिसका नाम है सतकोसिया टाइगर रिजर्व, यह स्थित है उड़ीसा में। इसे मान्यता मिली है दो हज़ार आठ नौ में। बत्तीसवां हमारा काजीरंगा टाइगर रिजर्व, यह स्थित है असम में। इसे मान्यता दो हज़ार आठ नौ में मिली है। हमारा तैंतीसवां है अचानकमार टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है छत्तीसगढ़ में। मान्यता दो हज़ार आठ नौ में मिली है। चौंतीसवां जो कि टाइगर रिजर्व है डांडेली या फिर काली टाइगर रिजर्व, मान्यता मिली है दो हज़ार आठ नौ में और यह स्थित है कर्नाटक में। पैंतीसवां है संजय दुबरी टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है मध्य प्रदेश में। इसे मान्यता मिली है दो हज़ार आठ नौ में। छत्तीसवां हमारा मुदुमलाई टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है तमिलनाडु में। इसे मान्यता दो हज़ार आठ नौ में मिली है। सैंतीसवां है नागरहोल टाइगर रिजर्व, जो कि कर्नाटक में स्थित है और इसे मान्यता मिली है दो हज़ार आठ नौ में। अड़तीसवां है परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व, यह स्थित है केरल में। मान्यता दो हज़ार आठ नौ में मिली है। हमारा उनतालीसवां टाइगर रिजर्व है सह्याद्री टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है महाराष्ट्र में। इसे मान्यता मिली है दो हज़ार नौ दस में। हमारा चालीसवां है जिसका नाम है बिलगिरी रंगनाथ टाइगर रिजर्व, जो कि कर्नाटक में स्थित है। इसे मान्यता मिली है दो हज़ार दस ग्यारह में। अगला है हमारा इकतालीसवां इकतालीसवां जो कि है कावल टाइगर रिजर्व, जिसे 2012-13 में मान्यता मिली है और यह स्थित है तेलंगाना में। तिरालीसवां क्वेश्चन है, तिरालीसवां टाइगर रिजर्व है जो कि है सतमंगलम टाइगर रिजर्व, जिसे मान्यता मिली तेरह चौदह में, जो कि स्थित है तमिलनाडु में। तिरालीसवां है मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व, जिसे मान्यता मिली दो हज़ार तेरह चौदह में और यह स्थित है राजस्थान में। चौवालीसवां है नावेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है महाराष्ट्र में, मान्यता मिली दो हज़ार तेरह चौदह में। पैंतालीसवां है अमराबाद टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है तेलंगाना में, इसे मान्यता 2014 में मिली है। छियालीसवां है पीलीभीत टाइगर रिजर्व, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है और इसे मान्यता 2014 में मिली है।
सैंतालीसवां है बोर टाइगर रिजर्व, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, मान्यता 2014 में मिली है। अड़तालीसवां है राजाजी टाइगर रिजर्व, मान्यता 2015 में और यह स्थित है उत्तराखंड में। उनचासवां है हमारा ओरांग टाइगर रिजर्व, 2016 में मान्यता मिली और यह स्थित है आसाम में। पचासवां है हमारा कमलांग टाइगर रिजर्व, जो कि 2016 में मान्यता मिली है और यह स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। इक्यावनवा है श्री विल्ली पुथुर मेघामलाई टाइगर रिजर्व, यह स्थित है तमिलनाडु में और इसे मान्यता मिली 2021 में। बावनवा है जो कि है रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व, यह स्थित है राजस्थान में, मान्यता मिली है 2021 में। तिरपनवा है गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है छत्तीसगढ़ में, मान्यता 2021 में मिली है। हमारा चौवनवा टाइगर रिजर्व है जो कि है रानीपुर टाइगर रिजर्व, जो कि स्थित है उत्तर प्रदेश, इसको मान्यता मिली है 2022 में। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि चौवन टाइगर रिजर्व हो गए हैं, लेकिन एक टाइगर रिजर्व जो कि है पेंच टाइगर रिजर्व, वह महाराष्ट्र के साथ मध्य प्रदेश में भी स्थित है, इसलिए उसे दो बार काउंट किया गया है। इसलिए इस सीरीज में हम चौवन तक पहुँच गए हैं। और सबसे लेटेस्ट हमारा जो टाइगर रिजर्व है वह यही है रानीपुर टाइगर रिजर्व, जिसे 2022 में मान्यता दी गई है। यह स्थित है उत्तर प्रदेश में। आइए देखते हैं राज्य अनुसार भारत के सभी जो चौवन बाघ अभ्यारण्य या फिर कहें तिरपन बाघ अभ्यारण्य है। चौवन इसलिए क्योंकि एक अभ्यारण्य जो कि है मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बॉर्डर पे, इसलिए उसे दो बार काउंट किया गया है। आइए देखते हैं सबसे पहले मध्य प्रदेश को। मध्य प्रदेश में जो कि स्थित है पहला कान्हा टाइगर रिजर्व, दूसरा है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व, तीसरा है इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच टाइगर रिजर्व। यह स्थित है महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पर। चौथा है हमारा संजय दुबरी टाइगर रिजर्व, पांचवा है पन्ना टाइगर रिजर्व, छठवां है हमारा सतपुरा टाइगर रिजर्व। बढ़ते हैं अगले प्रदेश की तरफ जो कि है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में स्थित है मेलघाट टाइगर रिजर्व, दूसरा है बोर टाइगर रिजर्व, तीसरा है तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व, उसके बाद है चौथा नावेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व, पांचवा है सह्याद्री टाइगर रिजर्व और ये छठवां जो है वह है पेंच टाइगर रिजर्व, यह मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में स्थित है।
अगला है हमारा कर्नाटक। कर्नाटक में स्थित है जो पहला है वह है नागरहोल टाइगर रिजर्व, दूसरा है बीलगिरी रंगनाथ टाइगर रिजर्व, तीसरा है भद्रा टाइगर रिजर्व, चौथा है डांडेली या फिर काली टाइगर रिजर्व, पांचवा है बांदीपुर टाइगर रिजर्व। यह स्थित है कर्नाटक में। अगला है हमारा असम। असम में स्थित है यह चार टाइगर रिजर्व। पहला है मानस टाइगर रिजर्व, दूसरा नामेरी टाइगर रिजर्व, तीसरा है ओरांग टाइगर रिजर्व और चौथा है काजीरंगा टाइगर रिजर्व। अगला है हमारा तमिलनाडु। तमिलनाडु में स्थित है अनामलाई टाइगर रिजर्व, दूसरा है मुदुमलाई टाइगर रिजर्व, तीसरा है सतमंगलम टाइगर रिजर्व और चौथा है कालकड मुंदनथरई टाइगर रिजर्व। अगला प्रदेश है हमारा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में स्थित है पक्के टाइगर रिजर्व, दूसरा है नामदफा टाइगर रिजर्व, तीसरा है कमलांग टाइगर रिजर्व। यह प्रदेश या अरुणाचल प्रदेश में यह तीन टाइगर रिजर्व स्थित हैं। अगला है हमारा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में स्थित है अचानकमार टाइगर रिजर्व, दूसरा है इंद्रावती टाइगर रिजर्व, तीसरा है उदनती सीता नदी टाइगर रिजर्व, चौथा है हमारा गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व। अगला राज्य हमारा राजस्थान। राजस्थान में स्थित है मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व, दूसरा है रणथंभौर टाइगर रिजर्व, तीसरा है सरिस्का टाइगर रिजर्व और चौथा है हमारा रामगढ़ विषधारी अभयारण्य। अगला राज्य हमारा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में स्थित है दुधवा टाइगर रिजर्व, दूसरा है पीलीभीत टाइगर रिजर्व, तीसरा है अमानगढ़ टाइगर रिजर्व। अगला राज्य हमारा केरल। केरल में स्थित है यह दो टाइगर रिजर्व जो कि है पेरियार टाइगर रिजर्व, दूसरा है पेरम्बिकुलम टाइगर रिजर्व। बढ़ते हैं अगले प्रदेश की तरफ जो कि है उड़ीसा। उड़ीसा में स्थित है सिमलीपाल टाइगर रिजर्व, दूसरा है सतकोसिया टाइगर रिजर्व। बढ़ते हैं अगले प्रदेश की तरफ जो कि है उत्तराखंड। उत्तराखंड में स्थित है यह दो टाइगर रिजर्व। पहला है जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व, अगला है राजाजी टाइगर रिजर्व। यह स्थित है उत्तराखंड में। बढ़ते हैं अपने अगले टाइगर रिजर्व की तरफ जो कि है तेलंगाना में। तेलंगाना में स्थित है कावल टाइगर रिजर्व, दूसरा है अमराबाद टाइगर रिजर्व। अगला राज्य हमारा पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में स्थित है सुंदरवन टाइगर रिजर्व, अगला है बक्सा टाइगर रिजर्व। अगला प्रदेश है हमारा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में स्थित है नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व। यह भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। अगला प्रदेश है हमारा मिजोरम। मिजोरम में स्थित है डम्पा टाइगर रिजर्व। अगला प्रदेश है हमारा बिहार। बिहार में स्थित है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। अगला है झारखंड। झारखंड में स्थित है पलामू टाइगर रिजर्व। आइए देखते हैं latest tiger population date data 2023। 2023 के टाइगर पॉपुलेशन डाटा को, जो कि है इन इंडिया कैटेगरी है ग्लोबल शेयर। इंडिया है 75 of the 75 percent of the world's wild tiger population. India में 75% वर्ल्ड के जो टाइगर हैं वह निवास करते हैं। दूसरा है करंट मिनिमम मिनिमम पॉपुलेशन। जो करंट मिनिमम पॉपुलेशन है वह है अप्रैल 9 2022 तक तीन हज़ार एक सौ सड़सठ और जो करंट मैक्सिमम पॉपुलेशन है वह है तीन हज़ार नौ सौ पच्चीस टाइगर्स। अगला पॉइंट है एवरेज पॉपुलेशन। एवरेज पॉपुलेशन है तीन हज़ार छः सौ बयासी और इन टाइगरों की जो एनुअल ग्रोथ है वह है सिक्स पॉइंट वन परसेंट की दर से या बढ़ रहे हैं, यानी इनकी ग्रोथ हो रही है। आइए देखते हैं state wise highest tiger population in India. State है और ये है टाइगर पॉपुलेशन। पहला स्टेट है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में सात सौ पचासी टाइगर स्थित हैं, या फिर कहें सात सौ पचासी टाइगर वहाँ निवास करते हैं। अगला है कर्नाटका। कर्नाटका में दूसरा सबसे सर्वाधिक टाइगर निवास करते हैं, जिसकी संख्या है पाँच सौ तिरसठ। तीसरा है उत्तराखंड। उत्तराखंड में 560 टाइगर्स हैं। चौथा है महाराष्ट्र, जिसमें 444 टाइगर मौजूद हैं। आइए देखते हैं कौन से रिजर्व में कितने टाइगर मौजूद हैं। पहला है कॉर्बेट, यानी जिम कॉर्बेट में जिम कॉर्बेट में टाइगरों की संख्या है 260। दूसरा है बांदीपुर। बांदीपुर में स्थित हैं 150 टाइगर। अगला है नागरहोल। नागरहोल में 121 141 टाइगर मौजूद हैं। अगला है बांधवगढ़ दुधवा, जिसमें स्थित हैं 135 35 टाइगर। बांधवगढ़ में 135 और दुधवा में भी 135 टाइगर मौजूद हैं। अगला है मुदुमलाई। मुदुमलाई में 114 बाघ स्थित हैं। अगला है कान्हा। कान्हा में स्थित हैं 105 टाइगर। वैसे ही काजीरंगा में स्थित हैं 104 टाइगर। अगला है सुंदरबन। सुंदरबन में स्थित हैं 100 टाइगर 2023 के आंकड़ों के हिसाब से। अगला है तदोबा। तदोबा में स्थित हैं संतानवे टाइगर। अगला है सत्यमंगलम। यहाँ पर स्थित हैं पचासी टाइगर। अगला है पेंच, जो कि मध्य प्रदेश में है, वहाँ पर सतहत्तर टाइगर मौजूद हैं। आइए देखते हैं ऐसे टाइगर रिजर्व जहाँ पर 10 टाइगरों से भी कम संख्या स्थित है। पहला है रानीपुर। रानीपुर स्थित है उत्तर प्रदेश में, यहाँ पर 10 टाइगरों से भी कम संख्या स्थित है। अगला है अचाना अचानकमार, जो कि स्थित है छत्तीसगढ़ में, यहाँ पर 10 टाइगरों से भी कम संख्या स्थित है। अगला है इंद्रावती। इंद्रावती पड़ती है छत्तीसगढ़ में। अगला है उदांती सीता नदी, यहाँ पर भी 10 टाइगरों से भी कम जनसंख्या मौजूद है, यह पड़ता है छत्तीसगढ़ में। पलामू पलामू जो कि पड़ता है झारखंड में, यहाँ पर भी टाइगरों की जो संख्या है वह 10 के आसपास है, या कहें 10 से कम है। अगला है बोर। बोर जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, यहाँ पर जो टाइगरों की संख्या है वह 10 से कम है। अगला है सह्याद्री। सह्याद्री जो कि स्थित है महाराष्ट्र में, यहाँ टाइगरों की संख्या 10 से कम है। अगला है सतकोसिया। सतकोसिया जो कि उड़ीसा में पड़ता है, यहाँ टाइगरों की संख्या 10 से कम है। अगला है मुकुंदरा। मुकुंदरा जो कि राजस्थान में है, यहाँ पर भी 10 से कम टाइगर्स मौजूद हैं। अगला है रामगढ़ विषधारी जो कि स्थित है राजस्थान में, यहाँ पर भी 10 से कम टाइगर मौजूद हैं। अगला है कवाल। कवाल जो कि तेलंगाना में है, यहाँ पर भी 10 से कम टाइगर मौजूद हैं। अगला है हमारा कालाकथ मुंदन थुराई, ये है तमिलनाडु में, यहाँ पर भी 10 से कम टाइगर मौजूद हैं। अगला है हमारा नामेरी। नामेरी जो कि पड़ता है असम में, यहाँ पर भी 10 से कम टाइगर्स मौजूद हैं। अगला है दम्पा। दम्पा जो कि मिजोरम में स्थित है, यहाँ पर 10 से कम टाइगर्स मौजूद हैं। अगला है पक्के। पक्के जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, यहाँ पर 10 से कम टाइगर्स मौजूद हैं। अगला है कमलांग। कमलांग स्थित है अरुणाचल प्रदेश में, यहाँ पर भी 10 से कम टाइगर्स मौजूद हैं। अगला है नामदफा। नामदफा अरुणाचल प्रदेश में, जहाँ पर 10 से भी कम टाइगर्स मौजूद हैं। अगला है हमारा बक्सा या फिर कहें बुक्सा। बुक्सा जो कि वेस्ट बंगाल या फिर कहें पश्चिम बंगाल है, यहाँ पर भी 10 से कम टाइगर्स मौजूद हैं। आइए देखते हैं state with decreasing tiger population in India. जैसे कि हर चार साल पे टाइगरों का पॉपुलेशन की जनगणना होती है। इससे पहले 2022 में और 2022 से पहले 2018 में हुई थी। आइए देखते हैं कौन से स्टेट का जो टाइगर पॉपुलेशन है वह डिक्रीज कर रहा है। पहला है अरुणाचल प्रदेश, 2018 में था 29, अब यहाँ पर 2022 में 9 टाइगर्स बचे हैं। दूसरा है उड़ीसा। उड़ीसा जहाँ 2018 में 28 टाइगर थे, अब वहाँ पर 20 टाइगर बचे हैं। अगला है झारखंड, यहाँ 2018 में 5 टाइगर थे, इनकी संख्या अब 2022 में एक रह गई है। अगला राज्य है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में कुल 19 टाइगर थे 2018 में और 2022 आते आते इनकी संख्या माइनस दो होकर 17 रह गई है 2022 में। अगला राज्य है तेलंगाना। तेलंगाना में 2018 तक 26 टाइगर थे, जो कि घटकर 2022 में 21 रह गए हैं। अगला राज्य है मिजोरम। मिजोरम जो कि 2006 में 6 टाइगर्स थे, अब 2022 में यह इनकी संख्या जीरो रह गई है। अगला है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल या फिर कहें पश्चिम बंगाल में 2006 में इनकी संख्या 10 थी, अब यह घटकर 2022 में एक रह गई है। नागालैंड जिसकी संख्या जीरो है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। और यह हमारा चैनल है, इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।